हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप सब? Archana किचन एंड ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड, आज हम एक कटोरी चने के दाल से पूरे परिवार के लिए खाना बनाने वाले हैं। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। थोड़ा यूनिक तरह से दाल बनेगी हमारी, विंटर स्पेशल होगी। इसमें थोड़ा सा पालक का यूज करेंगे और ये दाल बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी खाने में। आप इसे चावल के साथ और रोटी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक कटोरी चने के दाल को कम से कम 35-40 मिनट के लिए भिगो करके रख दिए थे। थोड़ा देर पहले भिगोने से चने का दाल बहुत अच्छी तरह से तीन सीटी में ही आपका परफेक्ट दाल गल जाता है। तो कुकर में हम एक कटोरी जो चने का दाल लिए थे उसे आप कुकर में डाल लीजिएगा। और एक कटोरी चने का दाल है तो हम यहाँ पर तीन कटोरी पानी डालेंगे, बाकी पानी हम बाद में डालेंगे। तो ज़्यादा पानी डाल देने से फ्रेंड, चने का दाल हो तो या फिर और कोई मोटी दाल आप लिए हैं ना तो वो जल्दी गलती नहीं है, इसलिए कोशिश करिए कि थोड़ा दाल में पानी पहले कम डालिए, फिर बाद में डाल दीजिएगा। तो यहाँ एक कटोरी चने के दाल के लिए तीन कटोरी पानी, थोड़ा सा नमक लिए हैं आधा चम्मच, और बहुत थोड़ी सी हम यहाँ पर हल्दी लिए हैं। बाकी नमक और हल्दी हम बाद में डालेंगे। और यहाँ पर हम आधा चम्मच घी लिए हैं। घी डालने से दाल बहुत अच्छे से गल जाती है। और फिर अब हम दाल कुकर को गैस पर चढ़ा कर देंगे। और जब प्रेशर बनने लगे, पहले आप तेज़ आंच करिएगा और जब प्रेशर बनने लगे तो आंच को मीडियम कर दीजिएगा और तीन सीटी लगा लीजिएगा। तीन सीटी में हमारी दाल एकदम मतलब कि गल जाएगी। फिर जब तक हमारा चने का दाल गलेगा, तीन सीटी देगा, तब तक हम आगे का प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम ये एक टमाटर लिए हैं जिसको हम इस तरह से कट कर लिए हैं, और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिए हैं, उसे भी आप कट कर लीजिएगा। और यहाँ पर हम लिए हैं तीन से चार यहाँ हरी मिर्च लिए हैं। दाल को आपको जितना तीखा रखना है वहाँ उतना हरी मिर्च डाल दीजिएगा। और कुछ लहसुन की कलियाँ लिए हैं और लहसुन की पत्ती। तो आजकल विंटर सीजन में लहसुन की पत्ती बहुत अच्छी आ रही है और टेस्ट भी इनका बहुत अच्छा लगता है दाल में, सब्जी में। और यहाँ थोड़ा सा धनिया की हरी पत्ती लिए हैं। तो धनिया पत्ती बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, अभी हम थोड़ा ही डालेंगे, बाकी धनिया की पत्ती भी बाद में डालेंगे। और थोड़ा सा पानी डाल करके इसे पीस लीजिए, चटनी के जैसा बना लीजिएगा। तो ये हमारा देखिए तीन सीटी में मेरी दाल एकदम आप देख पा रहे होंगे अच्छे से गल गई है। तो अभी हम और चीज़ें डालेंगे तो और भी सीटी हमें दे दिलानी होगी कुकर में। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम पालक डाल रहे हैं। तो चने की दाल में पालक का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड, अगर कभी नहीं बनाए होंगे तो ज़रूर से बनाइएगा। और फिर उसके बाद ये जो हम चटनी की तरह बना करके रखे थे ना, उसे भी कुकर में डाल देंगे। और यहाँ पर आपको पानी कम लग रहा होगा तो आप एक कटोरी और पानी डाल दीजिएगा। जितना आपको दाल को गाढ़ा पतला रखना है उतना आप पानी यहाँ पर डाल दीजिए और फिर उसके बाद दो सीटी और लगाएंगे। तो अब पहले तीन सीटी लगाए थे, अभी दो सीटी लगाएंगे। इतने में आपकी दाल एकदम परफेक्ट तरीके से गल जाएगी। और इससे ज़्यादा जब आप सीटियाँ दिला देंगे तो दाल फिर बिल्कुल गल जाएगी, तो एकदम गली गली सी दाल भी अच्छी नहीं लगती है। तो जब तक हमारा कुकर इधर सीटी दे रहा है तो हम एक और आगे का प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम मसाला रेडी करेंगे। तड़के के लिए एक प्याज मीडियम साइज़ का कट करके रख लिए हैं और यहाँ पर हम लिए हैं एक चम्मच मसाला रेडी कर रहे हैं तो एक चम्मच धनिया का पाउडर लिए हैं और आधा चम्मच जीरा पाउडर लिए हैं और आधा चम्मच ही हम यहाँ पर जो घर का हमारा गरम मसाला होता है ना, वो गरम मसाला लिए हैं और आधा चम्मच यहाँ पर हम लाल मिर्च का पाउडर लिए हैं और आधा चम्मच से कम हल्दी पाउडर लिए हैं। तो इन सबको पहले आप पानी में भिगो दीजिएगा। इससे क्या होता है ना कि हमारे जब हम मसाले भूनते हैं तो हमारे मसाले जलते नहीं हैं। अब अब हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में आप पैन भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास होगा, तो उसमें तेल डाल दीजिएगा करीब चार चम्मच के लगभग। तो जब चने का दाल बनाते हैं इस तरह से फ्रेंड, तो थोड़ा सा तेल मतलब कि जा अच्छे से डालिए, ज़्यादा नहीं और बहुत ज़्यादा कम भी नहीं डालिएगा, नहीं तो फिर मसाले अच्छे से भुन नहीं पाते हैं। थोड़ा तेल वगैरह रहता है ना चने के दाल में, मसाले वगैरह, तो बहुत टेस्टी लगते हैं। तो यहाँ पर हम डाले हैं, तेल गरम हो गया था तो एक तेज़पत्ता डाले हैं, आधा चम्मच जीरा डाले हैं और टू पिंच अब हम यहाँ पे हींग डाले हैं। तो फ्रेंड, चने वगैरह की दाल में हींग बहुत ज़रूरी होता है, टेस्ट भी अच्छा आता है और हमारे डाइजेशन के लिए भी हींग बहुत अच्छा माना जाता है। तो यहाँ एक प्याज हम जो कट करके रखे थे, आ, वो प्याज हम डाल दिए हैं। तो मेरा एक कटोरी चने का दाल था तो उसके अकॉर्डिंग एक ही प्याज लिए हैं। आप प्याज को और भी ज़्यादा और भी कम कर सकते हैं। फिर जब हमारा प्याज थोड़ा ब्राउनी कलर में आ गया है तो जो हम मसाले प्रिपेयर करके रखे थे ना, वो मसाले हम डाल दिए हैं। तो फ्रेंड, इस तरह से चने के दाल का, चने का दाल पालक जो मिक्स करके हम रखे, वो उबाल करके रखे हैं ना दाल बना करके, उसे अब हम इसमें डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। तो हमारा ये चने का दाल एकदम टेस्टी टेस्टी सा चने का दाल बन करके रेडी है। तो अब आप इसे चाहे चावल के साथ खाएं या फिर रोटी के साथ खाएं, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और आजकल विंटर में तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो मसाला जब दाल डाल दिए तो एक उबाल ले आइएगा, एक उबाल आ गया है और फिर आप बंद कर दीजिए। तो अभी हम इसे खाली कर ले रहे हैं।
तो आप देख सकते हैं, आप चने की दाल को और पतला करना चाहे तो और पतला भी कर सकते हैं, लेकिन रोटी से अगर खाएंगे तो इसी कंसिस्टेंसी में चने की दाल को रखिएगा। अब और पतला करना चाहते हैं तो इसमें एक कटोरी और पानी डाल सकते हैं, लेकिन पहले ही डालिएगा, जब हम लोग मसाला रेडी करते हैं उसी टाइम आप एक कटोरी पानी डाल दीजिएगा। और अभी हम घी का तड़का देंगे, बिना तड़का के तो दाल अच्छी नहीं लगेगी। तो यहाँ पर एक चम्मच देसी घी लिए हैं, उसमें हम जीरा डाले हैं और थोड़ा सा दो दो मतलब लाल मिर्च डाले हैं, तो लाल मिर्च से तड़का बहुत अच्छा आता है। और थोड़ा सा आप हींग डाल दीजिएगा अगर डालना चाहते हैं, वैसे तो हम लोग पहले ही हींग डाल दिए हैं। तो हमारा चने का दाल रेडी है। तो फ्रेंड याद दिला दूं कि अगर आप लोगों को मेरा ये चने का दाल बनाने का तरीका पसंद आया होगा तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो अभी हम उसके साथ खाने के लिए भुजिया रेडी करेंगे। तो केवल चने के दाल तो अच्छी नहीं लगेगी बिना भुजिया के। तो यहाँ पर हम आलू और बीन्स का भुजिया बनाएंगे। तो यहाँ पर बीन्स जो छोटी वाली बीन्स होती है वही बीन्स है, तो थोड़ा सा बीन्स लिए हैं और दो, दो आलू कट किए हैं और एक प्याज। तो तड़के में जीरा और लाल हरी मिर्च का तड़का दिए हैं और हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे और नमक और हल्दी डाल करके आप इसे पका लीजिएगा भुजिया की तरह। कोई भी मसाले इसमें नहीं डाल रहे हैं, क्योंकि जब हम मतलब मसालेदार दाल बनाते हैं ना तो उसके साथ सिंपल भुजिया या फिर पापड़ वगैरह ही अच्छे लगते हैं। लेकिन ये वाली भुजिया इस चने की दाल के साथ परफेक्ट जाती है। या फिर करेले की कलौंजी बना लीजिए, तब तो मज़ा ही आ जाएगा। लेकिन आज मैं यही बना रही हूँ, भुजिया बना रही हूँ। ये भुजिया भी अच्छी लगती है। और फिर उसके बाद हम बनाएंगे अपना चावल और रोटी। तो भुजिया भी मेरी एकदम मतलब कि हो गई है, मैं इसी तरह से भुजिया रखी हूँ। और अगर आप भूजना चाहते हैं तो और भी भूज सकते हैं, लेकिन एकदम परफेक्ट भुजिया मेरी रेडी है। तो खाना मेरा रेडी है, तो मैं खाना लगा लेती हूँ। तो यहाँ पर आप मैं चावल है तो हम लोग मसालेदार दाल बनाते हैं ना, तो उसके साथ हम लोगों को सिंपल घी डाल करके राइस ही अच्छी लगती है। जीरा राइस वगैरह भी आप बना सकते हैं, लेकिन सिंपल राइस बहुत टेस्टी लगती है। तो भुजिया है, सलाद है और दही है और सब ये रोटी है, चावल है और सीजनली लाल मिर्च का अचार है और उसके बाद दही में एक चम्मच चीनी। तो फ्रेंड यहाँ पर चीनी भी मतलब कि ये इस खाने के साथ चीनी वाली दही अच्छी लगती है, आप रायता ले सकते हैं या फिर प्लेन दही नमक डाल करके। तो फ्रेंड अगर आप लोगों को मेरी आज की ये वाली लंच की थाली पसंद आई होगी, परफेक्ट लगी होगी, हम midilclass फैमिली हैं तो midilclass फैमिली वालों के लिए तो ये थाली एकदम परफेक्ट है। तो अगर पसंद आई मेरी थाली तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।
और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू होंगे तो मुझे सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर करिएगा और जो भी कमी बेसी होगा उसे भी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.